Hello friends, welcome to DICS YouTube short series lecture. आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करते हैं Ashokan Pillars या अशोक के स्तंभ के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि सम्राट अशोक ने अपने कार्यकाल में काफ़ी सारे स्तंभों का निर्माण करवाया और उसी स्तंभों को अभिलेखों से उत्कीर्ण करवाया। इन सभी अभिलेखों में सम्राट अशोक की बुद्ध नीतियाँ, उनकी लोगों के प्रति एक तरीके की प्रजावत्सल नीति, बुद्ध धर्म के या बुद्ध धर्म या धम्म जो पॉलिसी अशोक की थी उसके लक्षण, उन सभी का उल्लेख किया गया है। अशोक के स्तंभों के बारे में जानते हैं। ये है normal picture of Ashokan pillar. Ashok के स्तंभों को देखा जाए तो ज़्यादातर चार भागों में इसको विभाजित किया जाता है। एक के बाद एक हम अशोक के स्तंभ के भागों के बारे में जानते हैं। इसे कहा जाता है मोनोलिथिक शाफ्ट, जिसे हम हिंदी में एकाश्म दंड कहेंगे। एकाश्म दंड का अर्थ ये है कि ये एक ही पत्थर से तराशा हुआ है। मोनोलिथिक शाफ्ट के ऊपर एक कवल आकार की आकृति होती है जिसे हम कहेंगे लोटस शेप्ड और बेल शेप्ड कैपिटल। इसे हिंदी में कहा जाता है कुंभिका। कुंभिका के ऊपर चौरस, लंबचौरस या फिर एक वर्तुलाकार एक डिस्क जैसा होता है जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है अबैकस, या हिंदी में इसे हम कहेंगे मंड, या कभी-कभी इसे कंठ के नाम से भी जाना जाता है।
मंड या अबेकस के ऊपर एक प्राणी की आकृति होती है या एनिमल फिगरिन, स्तंभ शीर्ष जो होता है, यहाँ पे होता है हमारा एनिमल फिगरिन, या इसे स्तंभ शीर्ष की प्राणी की आकृति या किसी जानवर की आकृति हम बोल सकते हैं। सो इस तरह मौर्य जो अशोकन पिलर है इसको चार भागों में विभाजित किया जाता है। अशोकन पिलर के बारे में और कुछ तथ्य जाने तो इसकी एवरेज जो ऊंचाई या हाइट है वो तकरीबन 40 फीट की होती थी। बिल्डिंग मटेरियल किस प्रकार के पत्थर से बनाया गया है, सो ज़्यादातर माना जाता है कि अशोक के जो पिलर है वो बफ कलर्ड सैंडस्टोन जो चुनार से लाए जाते थे उनसे ज़्यादातर अशोक के पिलर या अशोक के स्तंभों का निर्माण हुआ है। या कभी कभी देखा जाए तो अशोक के कुछ जो स्तंभ है वो red and white spotted Mathura sandstone से भी बने हुए हैं, जो मथुरा से प्राप्त होते हैं। मगर ज़्यादातर देखा जाए तो ये बफ कलर बलुआ पत्थर जो चुनार से लाया जाता था उनसे बने हुए होते हैं। अब बात करते हैं Ashokan Pillars कहाँ कहाँ से और कौन कौन से प्रकार के Ashokan Pillars अशोक के स्तंभ हैं। सो अशोकन पिलर की बात करें, सो Ashokan Pillars में आते हैं मेजर पिलर एडिक्ट्स या major pillar inscriptions and minor pillar inscriptions, यानी छोटे स्तंभ अभिलेख।
मेजर पिलर इंस्क्रिप्शन कौन कौन सी जगहों से मिले हैं, सो उनके बारे में जानते हैं। सो एक मिला हुआ है कौशाम्बी, जिसको बाद में इलाहाबाद स्थानांतरित किया गया जहांगीर द्वारा। एक स्तंभ अभिलेख हमें मिलता है टोपरा, हरियाणा में, और दूसरा मिलता है मेरठ, उत्तर प्रदेश में। इन दोनों अभिलेखों को या इन दोनों स्तंभ आलेखों को स्थानांतरित किया गया है दिल्ली में फिरोज शाह तुगलक द्वारा। सो ये दो अभिलेख इसे आज दिल्ली टोपरा या मेरठ टोपरा के नाम से या मेरठ दिल्ली के नाम से जाना जाता है और ये आजकल हमें मिलते हैं दिल्ली में। इसमें जो टोपरा हरियाणा वाला जो अभिलेख है वो हमें फिरोज शाह कोटला के ग्राउंड में आजकल ये स्थित है। और स्तंभ अभिलेखों की बात करें सो एक है लौरिया अरेरांज, दूसरा है लौरिया नंदनगढ़। लौरिया अरेराज और लौरिया नंदनगढ़ हमें मिलते हैं ईस्ट चंपारण और लौरिया नंदनगढ़ हमें मिलता है वेस्ट चंपारण, ये बिहार में स्थित है। एक अभिलेख हमें प्राप्त होता है रामपुर से, ये भी बिहार में स्थित है।
इसे रामपूर्व बुल कैपिटल भी कहते हैं क्योंकि इस स्तंभ पर जो एनिमल फिगरिन था या जो प्राणी की आकृति थी वो था एक बैल। दूसरा एक इंस्क्रिप्शन हमें या अभिलेख पिलर इंस्क्रिप्शन हमें मेहरौली से भी प्राप्त होता है और एक north western part of India Kandahar में से भी एक अभिलेख हमें प्राप्त होता है। ठीक है, सो एक और हम लोग लिख देते हैं कंदहार। अगर हम माइनर पिलर इंस्क्रिप्शन या छोटे अभिलेखों की बात करें सो इसके तीन प्रकार हैं। एक प्रकार है सिज्म एडिक्ट या इसे संघभेद अभिलेख भी कहा जाता है। संघभेद अभिलेख हमें मिलता है सांची, सारनाथ और प्रयागराज में। एक जो माइनर पिलर एडिक्ट है इसे कहा जाता है क्वींस एडिक्ट, इसे रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। यह रानी का अभिलेख सम्राट अशोक की जो रानी थी कौरव की, उनके द्वारा ये बनाया गया है और इसी अभिलेख में सम्राट अशोक की रानी कौरव की और उनका एक पुत्र तीवरा, इसका उल्लेख रानी के अभिलेख में प्राप्त है। वैसे सम्राट अशोक के काफी पुत्र और पुत्रियां थी, मगर सिर्फ एक ही पुत्र है जिसका उल्लेख और एक ही रानी है जिसका उल्लेख हमें अशोक के अभिलेखों में मिलता है, रानी कौरव की और पुत्र तीवरा। बाकी के जो भी रानियां अशोक की थी या उनके पुत्र और पुत्रियां थी, उनका उल्लेख हमें मिलता है विविध साहित्यिक स्रोतों में से। क्वींस एडिक्ट की हम आगे बात करें सो इसी रानी के अभिलेख में हमें सम्राट अशोक, सम्राट समुद्रगुप्त, और शहंशाह जहांगीर के अभिलेख हमें प्राप्त होते हैं इसी क्वींस एडिक्ट में। दूसरे जो माइनर पिलर इंस्क्रिप्शन है उन्हें कहा जाता है कोमोमोरेटिव अभिलेख या स्मृति अभिलेख, कोमोमोरेटिव एडिक्ट्स। ये स्मृति अभिलेख दो है, एक है निगाली सागर का और एक है रुमनदेई। निगाली सागर अभिलेख के बारे में बात करें सो निगाली सागर अभिलेख जो नेपाल में स्थित है वो अशोक के राज्यकाल के 14वें वर्ष में उसको बनाया गया था, उसको गठित किया गया था। उसके अंदर जो इंस्क्रिप्शन या अभिलेख है उसके बारे में लिखा गया है कि सम्राट अशोक ने जो कोंकमणि स्तूप था उस कोंकमणि स्तूप को एनलार्ज करवाया, उसका जो विस्तार था वो बढ़ाया। रुमनदेई अभिलेख की बात करें सो रुमनदेई अभिलेख जो है वो राज्यकाल के, अशोक के राज्यकाल के 20वें वर्ष में उसकी संरचना की गई थी। रुमनदेई को लुम्बिनी नाम से भी जाना जाता है, जो भगवान बुद्ध की जन्मस्थली है। इसी रुमनदेई को सम्राट अशोक ने अपने राज्यकाल के 20वें वर्ष में वहां पे गए थे और रुमनदेई को विजिट किया था, भगवान बुद्ध की जन्मस्थली को विजिट किया था। इस इंस्क्रिप्शन अभिलेख में देखा जाए तो उसमें उत्कीर्ण किया गया है कि सम्राट अशोक अपने राज्यकाल के 20वें वर्ष में रुमनदेई लुम्बिनी आए, भगवान बुद्ध की जन्मस्थली देखी और यहाँ पे जो गांव था उसका जो टैक्स था उदबली के जिसे कहते हैं वो 1/8 तक रिड्यूस कर दिया। Tax has been reduced to 1/8 of produce, means Rummandei has been exempted from the taxes. So ये है हमारे Ashokan Pillars और कहाँ कहाँ ये अशोकन पिलर स्थित है। अगर हम अशोकन पिलर के अंदर आए हुए अभिलेखों की बात करें सो हमें मालूम है कि ज़्यादातर अशोक के अभिलेख जो लिखे गए हैं उनकी स्क्रिप्ट या लिपि कौन सी है? ब्राह्मी। और भाषा अगर हम बात करें लैंग्वेज, सो ज़्यादातर इसमें हमें प्राकृत, ग्रीक और अरेमाइक, ग्रीक अरेमाइक भाषाओं में ये अशोक के अभिलेख हमें प्राप्त होते हैं। कुछ कुछ अशोक के अभिलेख माना जाता है कि पाली भाषा में भी लिखे गए हैं और कहीं कहीं पे हमें ब्राह्मी के साथ साथ खरोष्ठी स्क्रिप्ट या खरोष्ठी लिपि का भी उल्लेख हमें प्राप्त होता है। अशोक के जो जो अभिलेख है उसके बारे में बात करें, जो पिलर इंस्क्रिप्शन है, सो पिलर इंस्क्रिप्शन में कौन कौन से विषय है, सो सबसे पहले देखते हैं। सो प्रथम पिलर एडिक्ट या प्रथम पिलर इंस्क्रिप्शन, उनमें अभिलेख लिखा गया है प्रोटेक्शन ऑफ पीपल, अर्थात लोगों की रक्षा। दूसरे पिलर एडिक्ट में बताया गया है definition of Dhamma and virtues. तीसरे अभिलेख में प्राप्त होता है abstain from sin, abstain from sins, पापों से दूर रहना, जैसे कि एंगर है, क्रुअल्टी है, हार्शनेस है, इन सभी पापों से दूर रहना और धम्म का अनुसरण करना, ये तीसरे पिलर इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है। चौथे पिलर इंस्क्रिप्शन की बात करें सो उसमें directions given to Rajukas. Rajukas वो अशोक के समय काल में रॉयल ऑफिसर्स होते, उनको निर्देशन दिया गया है कि वो हर 5 साल में धम्म यात्रा करे और धम्म का प्रचार और प्रसार लोगों में करे और देखे कि क्या वो धम्म का अनुसरण कर रहे हैं या नहीं। पांचवें स्तंभ अभिलेख के विषयों की बात करें तो उसमें अहिंसा का जिक्र किया गया है और उसी में कौन कौन से प्राणियों को नहीं मारा जाएगा उनका उल्लेख किया गया है। छठे अभिलेख में अशोक की धम्म पॉलिसी, अशोक की धम्म नीति के बारे में उल्लेखित किया गया है। और सातवां जो अशोकन पिलर इंस्क्रिप्शन है उसमें सम्राट अशोक के धम्म कार्य के बारे में, अलग अलग कौन कौन सी नीतियां अशोक द्वारा अपनाई गई है और कौन कौन से कार्य किए गए हैं वो सब कुछ लिखा गया है। सो that's it, इतना ही है Ashokan Pillars इंस्क्रिप्शन के बारे में। नेक्स्ट टाइम हम मिलते हैं किसी और शॉर्ट टॉपिक के बारे में हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए good day and good luck.